आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
An acid is, पूछा गया है कि एसिड जो है वो क्या होता है। तो बेसिकली अगर हम लोग एग्जांपल ले जो कि HCl होता है, तो HCl को अगर हम लोग डिसोसिएट करते हैं, जो कि एक बहुत ही मेजर एसिड है, तो वहाँ पे H plus और Cl minus दिखाई देता है। तो इसी तरह से हम लोग बोल पाएंगे कि जो प्रोटॉन्स होते हैं वो क्या होते हैं, एक्चुअली एसिड क्या करते हैं कि प्रोटॉन्स को रिलीज करते हैं। इसलिए हम लोग कह सकते हैं कि एसिड जो है ये एक ग्रेट प्रोटॉन डोनर हिसाब से काम आते हैं। तो इसी हिसाब से अगर हम लोग यहाँ पे देखें तो फर्स्ट ऑप्शन ही जो है यहाँ पे प्रोटॉन डोनर है। इसलिए हम लोग क्या लिख सकते हैं कि एसिड जो है वो प्रोटॉन डोनर हिसाब से काम करते हैं। वहीं पे अगर प्रोटॉन एक्सेप्टर का बात किया जाए तो ये एक बेस होता है। जैसे हम लोग कह सकते हैं कि बेस जो कि NaOH होता है, तो NaOH base जब डिसोसिएट करता है तो क्या होता है कि Na plus और OH माइनस में डिसोसिएट करता है। इसका मतलब क्या होता है कि OH माइनस जो डिसोसिएशन है इससे ये साबित होता है कि यहाँ पे एक प्रोटॉन जो है वो नेसेसरी होता है, तभी जाके क्या होगा कि NaOH बनेगा। नेक्स्ट है इलेक्ट्रॉन डोनर। तो ऐसे सब्सटेंस होते हैं जो कि इलेक्ट्रॉन को एक्सचेंज करके क्या करते हैं कि एनर्जी या फिर उनके जो काम होते हैं वो पूरा करते हैं। तो इलेक्ट्रॉन एक्सचेंज का काम जो है वो एसिड या फिर बेस में बहुत ही कम दिखाई देता है। इसलिए हम लोग कह सकते हैं कि जो एक्यूरेट है एसिड के बारे में वो हो जाता है इट्स ए प्रोटॉन डोनर, और इसी वजह से हम लोग फर्स्ट ऑप्शन को ही यहाँ पे टिक कर लेंगे।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।